आज का जो विषय है जिसके बारे में हम बात करेंगे, घर जो है वास्तु के अनुसार बनाया है, कुंडली दिखा दी, एकदम टॉप क्लास पीरियड है, तो दिक्कत आ कहाँ रही है, ग्रोथ हो क्यों नहीं पा रही, आज हम ये जानेंगे। थोड़ी चीजें इधर की इधर सरका दी जाए और बेड़ा पार हो जाए, इसमें क्या बड़ी बात है। ढीठपना, आप बुरा मत मानना, ढीठपना करने का नहीं, ये ऐसा है, ये यहाँ पड़ा है तो शाइना जी हम क्या करें, तो फिर आप नजारे देखें। देखो बुरा मत मानना, कुछ कुछ चीजें आज आपको मैं बताने जा रही हूं जिससे क्या होगा, हो जाएगा बेड़ा पार, बदल जाएगी दशा की दिशा, पक्की बात है, जानेंगे हम इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले नमस्कार दोस्तों, मैं SHAEINA SETH, कैसे आप दोस्तों? वीडियो के माध्यम से मेरी हर कोशिश कि आपकी जिंदगी बेहतर, सुंदर, माइंड ब्लोइंग, माइंड ब्लास्टिंग ठा बन जाए, जबरदस्त वाली। कैसे हो मेरे पाशा लोगों? पहली चीज ना मैं एक आपको बात बता देती हूँ, है ना। अभी मेरी सुबह ही एक हमारी प्यारी सी स्टूडेंट है, मुझे उनका नाम नहीं लेने का पता, नहीं ले सकती कि नहीं ले सकती। अब एक बात बताती हूँ, साउथ वेस्ट में कहीं ना कहीं टॉयलेट, मैं आप लोगों से ना हाथ जोड़ के एक चीज कहती हूँ, देखो भाई दुनिया जो मर्जी बोले मुझे उससे कोई लेना देना नहीं है, लेकिन फैक्ट बात ये है कि नॉर्थ ईस्ट और इवन साउथ वेस्ट का टॉयलेट का कोई इलाज नहीं है। लोग जितना मर्जी, हालांकि मैंने आपको बताया है कि येलो टेप दो से तीन इंच की पॉट के इर्द गिर्द चारों पासे आप लगा दो, बोला है ना, हमेशा बोला है, क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि शाइना ने बोला कि जी घर बदल दो, आधे घंटे में बदल दोगे, लेकिन आधे आधे घंटे में क्या-क्या चीजें हो जाती हैं और क्या-क्या डिसीजंस लोग ले लेते हैं, क्या-क्या धोखे दे देते हैं, क्या-क्या बीमारी उत्पन्न हो जाती है, कहाँ से कुछ चीजें जकड़ लेती है, पकड़ लेती है, भैया कौन उसकी जिम्मेवारी लेगा? वहां पर जो एक ऊर्जा बसती है वो आहिस्ते आहिस्ते निकलेगी फाइनेंसेस को, आहिस्ते आहिस्ते निकलेगी हेल्थ को, आहिस्ते आहिस्ते निकलेगी रिलेशनशिप को, कहाँ बचोगे? साउथ वेस्ट में मैं हमेशा एक चीज कहती हूँ, साउथ, अरे यार भैया एक कमरे का घर ले लो, कम से कम बचे तो रहोगे। एक घर अगर वास्तु के अनुसार होगा थोड़ी चीजें बैलेंस रहेंगी, कुछ कुछ एंट्रियां होती हैं, कुछ कुछ वास्तु डिफेक्ट होती हैं, दुनिया जो मर्जी बेचे, किसी के पापा जी का थोड़ा कुछ जाता है। आप किस हालत में हो, आपको अपना समझ के समझा रही हूँ, क्योंकि हर बंदे की मेरे से बात नहीं हो सकती। साउथ वेस्ट का टॉयलेट, नॉर्थ ईस्ट का टॉयलेट, साउथ वेस्ट में cut cut area, north east का cut, that is as good and as bad as a person who is in coma. दिमाग ही नहीं चलेगा, न्यूरो प्रॉब्लम आ जाएगी अचानक से, क्या बोलूं अब मुंह से भी निकालना अच्छा नहीं लगता। तो जैसे एक आती है एंट्री 310 डिग्री के करीबन उसकी जो एंट्रेंस होती है वो सडन डेथ देती है, ई एट फाइनेंशियल लॉसेज लाती है। मतलब ये कुछ कुछ एंट्रियां होती हैं, वो ठीक नहीं है। आप समझो मेरी बात को। मतलब साउथ वेस्ट की एंट्रेंस वो ठीक नहीं है, साउथ ऑफ साउथ वेस्ट की एंट्रेंस वो ठीक नहीं है। कहां बचोगे पता भी नहीं चलेगा। अचानक से, मैं एकदम से नहीं बोल रही, वो जो ऊर्जा बसती है that is mouth of a snake, वो एकदम से आपको खाएगा नहीं, वो शेर नहीं है जो खाएगा, वो आपको निगलेगा, वो आहिस्ते आहिस्ते निगलेगा। आप मेरी बात को समझो। दूसरी चीज, आजकल बहुत आयरन वाले बेड आ गए हैं, इतना मस्त एकदम ऐसा एकदम एकदम शाही, वो सही नहीं है। लोहे पे सोना, लोहे लंगड़ पे सोना। अच्छा, बेड के अंदर लोहे का सामान, खराब टीवी पड़ा हुआ है जो कभी ठीक कराएंगे, बिजली का सामान, लोहे का सामान, जो आठ साल से साड़ियां पड़ी हुई हैं, दस साल से बारह साल से आपके बेड के अंदर है, जो आप कपड़े नहीं पहनते तो काय को रखा हुआ, वो एक तरह का कूड़ा ही हो गया ना। ना तो बीमारियां छोड़ेंगी, ना तो संघर्ष छोड़ेगा। अच्छी दशाएं आकर भी चली जाएंगी और समझ नहीं आएगा ये हो तो हो क्या रहा है। न्यूली वेड जो कपल्स हैं, अब आपको पता ही है, अगर पत्नी में मंगल दोष है, बृहस्पति खराब है, शुक्र खराब है, अगर ये खराब है, या मान लो राहु बारहवें भाव का है, राहु आठवें भाव का है, कहाँ बचोगे? अगर मंगल राहु के साथ है, मंगल केतु शनि के साथ है, कहाँ बचोगे? नहीं बचोगे ना। वो तो दिक्कत देगा, संघर्ष देगा, हेल्थ रिलेटेड इश्यूज, कोर्ट कचहरी के मसले। जिस दिन से शादी हुई है शाइना जी, ऐसा क्या हो गया कि संघर्ष पीछा ही नहीं छोड़ रहे, ये रीजन है। लेकिन कुछ कुछ चीजें तो हमारे हाथ है, उसको तो ठीक कर सकते हैं। एक एक तो कांच के, जो कांच के ग्लासेस होते हैं, वो जो चीज होती है वो इस्तेमाल नहीं करने का, मत करो, कोई बात नहीं। दूसरी चीज, एक चीज बता रही हूं, मैंने पहले भी बताया था, जिन्होंने नहीं किया आप ये जरूर करें। अपने घर का जो पूर्व दिशा है उसको ज्यादा ज्यादा इस्तेमाल करो, वहां पर बैठकर कम से कम एक वक्त का खाना खाओ। उससे क्या होगा, ईस्ट की जो ऊर्जा है वो कहीं ना कहीं एक्टिव होएगी, आप कहीं ना कहीं समाज से जुड़ोगे। पूर्व की दिशा में स्टील की कटोरी में आ, क्या कहते हैं, हल्दी रखो। क्या करो, उसको रोज अभिमंत्रित कर, करो। किस चीज से? ओम कम कम जम जह नाम। अगर हस्बैंड रिलेशन वाइफ में रिलेशनशिप आ रही है और कमी आ रही है, उसका नाम वश्यम कुरु कुरु स्वाहा एक एक सौ आठ बार करो, उसको फूक मारो और उधर स्थापित कर दो। अगर ये तो रिलेशनशिप के लिए था, और अगर तो कहीं ना कहीं कहते ना समाज से जुड़ नहीं पा रहे, ऊंची पद प्रतिष्ठा नहीं मिल पा रही, तो उस हल्दी को किससे अभिमंत्रित करोगे? ओम ह्रीम घृणी सूर्याय आदित्य क्लीम ओम, 108 बार किया, 108 बार करने के बाद दम मारा और उसको अपने घर के पूर्व दिशा में रख दो। मैंने आपको उस दिन भी बोला था, अखरोट, सुपारी और जायफल जो है वो अपने ड्राइंग रूम में सजाओ। उससे जो आते जाते लोग हैं, अब अपने को क्या पता किस ऊर्जा से आ रहे हैं, किस ऊर्जा से जा रहे हैं, अपने को क्या पता लोग मीठे मीठे बन के कैसे करते हैं। लेकिन अगर कुछ चीजें आपके, कहते हैं ना, कुछ किसी की ऊर्जा आपके औरा को वो कहते हैं ना छिन्न भिन्न कर दी तो क्या फायदा फिर। एक चीज और, अक्सर मैंने देखा है कि लोग जो है वो दे प्रेफर गोदरेज की जो अलमारी होती है, मतलब लोहे वाली, के लॉक वॉक अच्छे से हो जाता है, सेफ रहता है, बिल्कुल टॉप एंड टॉप चीज है, मैं वो नहीं कह रही आपको, लेकिन वो आपने कोशिश करना है। लोगों का जो बेड होता है, बेड के बाजू में उन्होंने ये अलमारी लगाई होती है, कभी भी आपके सिराने ये वाली अलमारी नहीं पड़ी होनी चाहिए, इस चीज का आप ध्यान देना। एक चीज और, अब आपको मजेदार बात एक चीज और बताती हूँ। हमेशा हमने बात करी है साउथ वेस्ट में, नॉर्थ वेस्ट में, साउथ ईस्ट में पानी का संग्रह नहीं होना चाहिए, चाहे वो टॉयलेट है, चाहे जो पानी के टंकी है, जो मर्जी जो मर्जी। आज आपको मैं एक और बात बताऊं, कहीं ना कहीं ब्रह्म स्थान में आजकल लोगों के फ्लोर प्लान अगर देखते हो ना, मोस्टली जो बॉम्बे में घर बन रहे हैं उनके ब्रह्म स्थान में टॉयलेट है। आपको एक बात बताऊं, साउथ वेस्ट जो पितरों का स्थान है वहां पर पानी का संग्रह हो गया, वो तो टॉयलेट हो गया, वो तो पितृदोष उत्पन्न कर दिया। लेकिन अगर घर के बीचों बीच भी अगर टॉयलेट है या कुछ भी पानी का स्रोत है, वो भी बहुत भयंकर पितृदोष पैदा करता है। संघर्ष कहीं ना कहीं पीछा नहीं छोड़ते। घर के जो मेंबर है एक दूसरे को काटने को दौड़ते हैं, सीधे मुंह बात नहीं करते, ताने कसते हैं, ये सारी चीजें होता है अगर घर के बीचों बीच पानी का संग्रह हो। अब जो इसका इलाज क्या है? इलाज ये है कि अगर हटा सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं तो कम से कम उत्तर दिशा में एक घड़ा रखें पानी का और उस पानी से रोज पानी निकाले, पिए, उसमें और पानी डालें। कहने का मतलब वो हम एक मैन मेड पानी का संग्रह उधर एक सोर्स बना रहे हैं ताकि ये जो तकलीफें हैं वो हमको उस हिसाब से, उस लिहाज से कहीं ना कहीं अटैक ना करें। और ये घड़ा कहाँ स्थापित करेंगे? या तो नॉर्थ ईस्ट में कर सकते हैं या तो नॉर्थ में कर सकते हैं। काफी चीजें बता दी, और भी चीजें बतानी थी, एक ही वीडियो में सारी चीज बताऊंगी तो अगली वीडियो में क्या बताऊंगी, है ना। जो बेसिक वास्तु कोर्स करना चाहते हैं, दो दिन का कोर्स है, दो दो घंटे की क्लास है, आरिका मैम और मैं दोनों होंगे। जिन्होंने व्हाट्सअप करा है कोई रिप्लाई नहीं आया, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट कर रही हूँ, सच्ची कह रही हूँ, ऊपर ऊपर वाले मैसेजेस पढ़े जाते हैं, नीचे वाले रह जाते हैं। जो कंसल्टेशन भी लेना चाहते हैं, ऊपर वाले मैसेजेस पढ़े जाते हैं, नीचे वाले कई बार रह जाते हैं, एक बार फिर से आप व्हाट्सअप कर दें या नॉर्मल मैसेज कर दो, ठीक है जी। चैनल को सब्सक्राइब करो, मेरा दिल अपने दिल से जोड़ लो, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, इसलिए करो सबकी जिंदगी ठा हो जाए। ओके then, bye bye, नमस्कार।